Hello friends, welcome back to Knowledge Center 4U. आज के वीडियो में हम भारत के प्रमुख महापुरुषों के उपनाम के बारे में जानेंगे। जो क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं उन क्वेश्चन को हम इस वीडियो में कवर करेंगे और हम टॉप थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे, तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, लौह पुरुष किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल ये स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री एवं सूचना प्रसारण मंत्री थे। और सरदार वल्लभ भाई पटेल से आप ये भी ध्यान रखिए, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति है और ये विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है और, और इस मूर्ति की ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है और ये मूर्ति गुजरात के अहमदाबाद शहर में है। अब सेकेंड देखते हैं, गुरुदेव किसे कहा जाता है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। ये विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार और भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं और इन्हें उन्नीस सौ तेरह में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल मिला था और इन्हें ये नोबेल उनकी काव्य रचना गीतांजलि के लिए मिला था। और फ्रेंड्स, आप ये भी ध्यान रखिए, भारत का राष्ट्रगान जनगण मन ये गुरुदेव यानी रविंद्रनाथ टैगोर की ही रचना है। और आपके लिए एक क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा देश है जिसका राष्ट्रगान भी रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा ही रचित है? तो कमेंट कीजिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। और महात्मा गांधी जी का पूरा नाम है मोहनदास करमचंद गांधी और गांधी जी को महात्मा, राष्ट्रपिता एवं बापू के नाम से भी जाना जाता है। और आप ये भी ध्यान रखिए, गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। और एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो आप ध्यान में रखिएगा, गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। नेक्स्ट देखते हैं, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा खान अब्दुल गफ्फर खां। इनको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म पाकिस्तान के पेशावर में हुआ था और इन्होंने भारत के स्वतंत्र संग्राम में भाग लिया और अपने कार्य और निष्ठा के कारण इन्हें सरहदी गांधी यानी सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। और आप ये भी ध्यान रखिए, ये भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक हैं और इन्हें उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न दिया गया था। ब्लैक गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन नंबर बी राइट है, मार्टिन ल्यूथर किंग को ब्लैक गांधी के नाम से भी जाना जाता है। पंजाब केसरी इस नाम से किसे जाना जाता है? पंजाब केसरी इस नाम से लाला लाजपत राय जी को जाना जाता है। ये भारत के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी थे और उन्नीस सौ अट्ठाईस में इन्होंने साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शनी में हिस्सा लिया था।
और उस प्रदर्शनी में हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय बुरी तरह घायल हुए थे और कुछ दिनों बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। तो आप ये ध्यान रखिए, पंजाब केसरी इस नाम से लाला लाजपत राय जी को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, देशबंधु इस नाम से किसे जाना जाता है? चितरंजन दास को देशबंधु इस नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, दीन बंधु इस नाम से किसे जाना जाता है? Option number B C F Andrews, इन्हें दीन बंधु इस नाम से जाना जाता है। और सी एफ एंड्रयूज ये एक धार्मिक नेता और समाज सुधारक थे और ये महात्मा गांधी जी के करीबी अनुयायी में से एक थे। नेक्स्ट देखते हैं, लोकमान्य किसे कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक इन्हें लोकमान्य नाम से भी जाना जाता है। ये स्वातंत्र्य सेनानी थे और ब्रिटिश इन्हें भारतीय अशांति के पिता कहते थे। लोकमान्य तिलक द्वारा दो वर्तमान पत्र शुरू किए गए थे। इंग्लिश में मराठा और मराठी में केसरी नामक वृत्तपत्र शुरू किया था। अब नेक्स्ट देखते हैं, राजश्री किसे कहा जाता है? तो option number D Purushottam Das इन्हें राजश्री नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, राजा जी इस नाम से किसे जाना जाता है? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी इन्हें राजा जी नाम से जाना जाता है। ये स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल थे और ये भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, महामना नाम से किसे जाना जाता है? पंडित मदन मोहन मालवीय इन्हें महामना नाम से जाना जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है और समुद्रगुप्त ये गुप्त वंश का शासक था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेताजी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर है सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से जाना जाता है। अजात शत्रु किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर है option number A doctor Rajendra Prasad इन्हें अजात शत्रु के नाम से जाना जाता है। इन्हें अजात शत्रु एवं देश रत्न के नाम से भी जाना जाता है। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे और इनका राष्ट्रपति के तौर पर सबसे लंबा कार्यकाल है। यह 12 वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कायदे आज़म किसे कहा जाता है? तो मोहम्मद अली जिन्ना इन्हें कायदे आज़म के नाम से भी जाना जाता है और ये पाकिस्तान को आज़ाद कराने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। तो आप ये ध्यान में रखिए, कायदे आज़म के नाम से मोहम्मद अली जिन्ना को जाना जाता है। अब नेक्स्ट है, भारत की कोकिला किसे कहते हैं? तो इसका आंसर है option number C Sarojini Naidu इन्हें भारत की कोकिला कहते हैं और ये स्वतंत्र सेनानी थी और राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। नेक्स्ट है, चाचा जी किसे कहते हैं? तो इसका आंसर है जवाहरलाल नेहरू इन्हें चाचा जी के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। स्वर की कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? लता मंगेशकर को स्वर की कोकिला के नाम से जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, निर्मल हृदय के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर है option number D, Mother Teresa को निर्मल हृदय के नाम से जाना जाता है। मदर तेरेसा को उन्नीस सौ उनासी में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। अब अगला देखते हैं, तोताए हिंद के नाम से किसे जाना जाता है? तो अमीर खुसरो को तोताए हिंद के नाम से जाना जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, हॉकी के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी ध्यानचंद, इन्हें हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है और इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स, आपके लिए क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो कमेंट कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए महाकवि कालिदास, इन्हें भारत का शेक्सपियर कहा जाता है और कालिदास ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समकालीन थे। बंगाल केसरी इस नाम से किसे जाना जाता है? तो आशुतोष मुखर्जी, इन्हें बंगाल केसरी नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, बिहार केसरी इस नाम से किसे जाना जाता है? तो option number A Shri Krishna Singh, इन्हें बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26, आंध्र केसरी इस नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर है option number C T Prakasam, इन्हें आंध्र केसरी के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, हमने देखा बंगाल केसरी के नाम से आशुतोष मुखर्जी को जाना जाता है, बिहार केसरी के नाम से डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को जाना जाता है और आंध्र केसरी के नाम से टी प्रकाशम को जाना जाता है। तो आप ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, विद्रोही कवि किसे कहा जाता है? काजी नजरुल इस्लाम, इन्हें विद्रोही कवि के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 28, देशप्रिय नाम से किसे जाना जाता है? इसका आंसर है option number C Yatindra Mohan Sen Gupta, इन्हें देशप्रिय नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, लिटिल मास्टर के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर है सुनील गावस्कर, इन्हें लिटिल मास्टर के नाम से जाना जाता है। और सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर के नाम से जाना जाता है। अब आखिरी क्वेश्चन है, लाल बाल पाल इस नाम से किसे जाना जाता है? तो लाल बाल पाल इस नाम से लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल इन्हें जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, इन तीनों की जोड़ी को लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करते रहेंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।